नमस्कार, मैं स्वतंत्र कुमार और आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Shorthand Team पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में दैनिक जागरण के संपादकीय से 434 शब्दों के डिक्टेशन को हम लोग लेने वाले हैं। इसे हम लोग दो अलग अलग स्पीड में लेंगे। पहली बार में इसे हम लोग 70 की स्पीड में लिखेंगे, दूसरी और आखिरी बार में इसी डिक्टेशन को हम लोग 80 की स्पीड में लेंगे। अगर आपको इस डिक्टेशन के पीडीएफ की ज़रूरत है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें। ग्रुप से जुड़ने के लिए इसी वीडियो के ठीक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। अगर वहां से कोई भी प्रॉब्लम आ रही है ग्रुप से ज्वाइन होने में तो सीधे आप अपने मोबाइल में टेलीग्राम ऐप को ओपन करें और वहां Shorthand Team को सर्च करके भी ग्रुप से जुड़ सकते हैं और पीडीएफ को प्राप्त कर सकते हैं। तो 70 की स्पीड में आपका डिक्टेशन स्टार्ट होगा पाँच सेकेंड के बाद। तब तक के लिए आप रेडी रहें। स्टार्ट। भ्रष्ट अधिकारियों के खिलाफ केंद्रीय जांच ब्यूरो की छापेमारी बड़ी खबर भले ही बनती हो, लेकिन यह कहना कठिन है कि इस तरह की कार्रवाई से भ्रष्ट तत्वों पर लगाम लगती है। गत दिवस सीबीआई ने रेलवे के एक अफसर को एक करोड़ रुपए की रिश्वत लेने के आरोप में गिरफ्तार किया। सीबीआई ने इसी सिलसिले में जिस तरह देश के 20 अलग-अलग ठिकानों पर छापेमारी की, उससे यही पता चलता है कि एक अकेले अफसर का भ्रष्टाचार कितना व्यापक रूप लिए हुए था। भ्रष्टाचार में लिप्त अफसरों के खिलाफ सीबीआई की छापेमारी कोई नई अनोखी बात नहीं। चंद दिनों पहले सीबीआई को अपने ही कुछ अफसरों के खिलाफ कार्रवाई करनी पड़ी थी। इसका मतलब है कि जिन पर भ्रष्टाचार पर लगाम लगाने की जिम्मेदारी है, वही भ्रष्ट आचरण करने में लगे हुए हैं। यह गंभीर स्थिति है, लेकिन इसका निवारण मौजूदा तौर तरीकों से नहीं हो सकता। यदि नौकरशाही के काम करने के तौर तरीकों में कोई बुनियादी परिवर्तन नहीं लाया जाता तो इसमें संदेह है कि सीबीआई की छापेमारी से उसके भ्रष्टाचार को नियंत्रित किया जा सकता है। भ्रष्ट अफसरों के यहाँ छापेमारी और उनकी गिरफ्तारी जैसे कदम इसलिए प्रभावी नहीं साबित हो रहे हैं क्योंकि एक तो ऐसे तत्वों को मुश्किल से ही कोई सज़ा मिलती है और दूसरे सज़ा मिलने में इतनी देर हो जाती है कि उसकी कोई अहमियत नहीं रह जाती। यह सही है कि मोदी सरकार के सत्ता में आने के बाद शासन के उच्च स्तर पर भ्रष्टाचार एक हद तक काबू में आया है, लेकिन अन्य स्तरों पर उसमें कमी आती नहीं दिखती। यही स्थिति राज्यों में भी है। यदि सरकार नौकरशाही के भ्रष्टाचार पर प्रभावी अंकुश लगाना चाहती है तो एक तो उसे पारदर्शिता एवं जवाबदेही के दायरे को बढ़ाना होगा और दूसरे सेवा क्षेत्र में सरकारी तंत्र की भूमिका को कम करना होगा। समय आ गया है कि सरकार जो तमाम काम कर रही है उन्हें निजी क्षेत्रों को सौंपे और सक्षम नियामक तंत्र स्थापित कर यह सुनिश्चित करे कि वे अपना काम सही तरह करें। दुनिया के अनेक देशों ने इसी तरह न केवल भ्रष्टाचार पर नियंत्रण पाया है, बल्कि सेवाओं की गुणवत्ता को बेहतर करने में सफलता भी हासिल की है।
इसी रास्ते पर भारत को चलना होगा। इसकी अनदेखी नहीं की जा सकती कि संचार और उड्डयन क्षेत्र में निजी कंपनियों की भागीदारी से हालात बदलते हैं। आखिर उन क्षेत्रों में निजी कंपनियों की भागीदारी क्यों नहीं हो सकती जहां सरकार का सक्रिय रहना आवश्यक नहीं है। हमारे नीति नियंताओं को इससे अनभिज्ञ नहीं होना चाहिए कि सरकारों की ओर से होटल और उद्योग चलाने के नतीजे अच्छे नहीं हुए। स्टॉप। दोस्तों, इसी डिक्टेशन को दूसरी बार में हम लोग 80 की स्पीड में लेंगे और आपका समय स्टार्ट होगा पाँच सेकंड के बाद। तब तक के लिए आप रेडी रहें। स्टार्ट। भ्रष्ट अधिकारियों के खिलाफ केंद्रीय जांच ब्यूरो की छापेमारी बड़ी खबर भले ही बनती हो, लेकिन यह कहना कठिन है कि इस तरह की कार्रवाई से भ्रष्ट तत्वों पर लगाम लगती है। गत दिवस सीबीआई ने रेलवे के एक अफसर को एक करोड़ रुपए की रिश्वत लेने के आरोप में गिरफ्तार किया। सीबीआई ने इसी सिलसिले में जिस तरह देश के 20 अलग-अलग ठिकानों पर छापेमारी की, उससे यही पता चलता है कि एक अकेले अफसर का भ्रष्टाचार कितना व्यापक रूप लिए हुए था। भ्रष्टाचार में लिप्त अफसरों के खिलाफ सीबीआई की छापेमारी कोई नई अनोखी बात नहीं। चंद दिनों पहले सीबीआई को अपने ही कुछ अफसरों के खिलाफ कार्रवाई करनी पड़ी थी।
इसका मतलब है कि जिन पर भ्रष्टाचार पर लगाम लगाने की ज़िम्मेदारी है, वही भ्रष्ट आचरण करने में लगे हुए हैं। यह गंभीर स्थिति है, लेकिन इसका निवारण मौजूदा तौर तरीकों से नहीं हो सकता। यदि नौकरशाही के काम करने के तौर तरीकों में कोई बुनियादी परिवर्तन नहीं लाया जाता तो इसमें संदेह है कि सीबीआई की छापेमारी से उसके भ्रष्टाचार को नियंत्रित किया जा सकता है। भ्रष्ट अफसरों के यहाँ छापेमारी और उनकी गिरफ्तारी जैसे कदम इसलिए प्रभावी नहीं साबित हो रहे हैं क्योंकि एक तो ऐसे तत्वों को मुश्किल से ही कोई सज़ा मिलती है और दूसरे सज़ा मिलने में इतनी देर हो जाती है कि उसकी कोई अहमियत नहीं रह जाती। यह सही है कि मोदी सरकार के सत्ता में आने के बाद शासन के उच्च स्तर पर भ्रष्टाचार एक हद तक काबू में आया है, लेकिन अन्य स्तरों पर उसमें कमी आती नहीं दिखती। यही स्थिति राज्यों में भी है। यदि सरकार नौकरशाही के भ्रष्टाचार पर प्रभावी अंकुश लगाना चाहती है तो एक तो उसे पारदर्शिता एवं जवाबदेही के दायरे को बढ़ाना होगा और दूसरे सेवा क्षेत्र में सरकारी तंत्र की भूमिका को कम करना होगा। समय आ गया है कि सरकार जो तमाम काम कर रही है, उन्हें निजी क्षेत्रों को सौंपे और सक्षम नियामक तंत्र स्थापित कर यह सुनिश्चित करे कि वे अपना काम सही तरह करें। दुनिया के अनेक देशों ने इसी तरह न केवल भ्रष्टाचार पर नियंत्रण पाया है, बल्कि सेवाओं की गुणवत्ता को बेहतर करने में सफलता भी हासिल की है। इसी रास्ते पर भारत को चलना होगा। इसकी अनदेखी नहीं की जा सकती कि संचार और उड्डयन क्षेत्र में निजी कंपनियों की भागीदारी से हालात बदले हैं। आखिर उन क्षेत्रों में निजी कंपनियों की भागीदारी क्यों नहीं हो सकती जहां सरकार का सक्रिय रहना आवश्यक नहीं है। हमारे नीति नियंताओं को इससे अनभिज्ञ नहीं होना चाहिए कि सरकारों की ओर से होटल और उद्योग चलाने के नतीजे अच्छे नहीं हुए। स्टॉप।